हाय फ्रेंड्स, मैं Saurabh M S Word 2010 in Hindi की वीडियो में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है होम मेन्यू। तो होम मेन्यू के अंतर्गत मैं आपको इस वीडियो में copy ऑप्शन के बारे में बताऊंगा, cut ऑप्शन के बारे में बताऊंगा एंड paste ऑप्शन के बारे में बताऊंगा। तो चलते हैं हम अपनी MS Word डॉक्यूमेंट्स की विंडो पर, वहां पर इन ऑप्शन को प्रैक्टिकली करके देखते हैं। नाउ ये मेरी MS Word डॉक्यूमेंट्स की विंडो है। आप देख रहे होंगे होम मेन्यू के अंतर्गत आने वाले सबसे फर्स्ट ऑप्शन आपका paste, cut, copy. तो बात करते हैं सबसे पहले copy क्या होता है। copy समझ रहे होंगे आप, नकल। नकल मतलब कि आप जब भी यहाँ पर किसी चीज़ को दोबारा से उस चीज़ को लिखना चाहते हैं अपने पेज पर, तो उसको हमें copy करना होता है। copy करने के लिए आप जैसे कि मान लीजिए अभी मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है I am using MS Word 2010। अब आपको यही लाइन आपको नेक्स्ट इस जगह पर लिखनी है, तो आप इसको टाइप करेंगे। तो आप टाइप ना करके आप इसे copy कीजिए, तो आपको टाइप करने की कोई भी आवश्यकता नहीं होगी। तो उसके लिए क्या करते हैं हम, आप चाहें तो अपने माउस से अपने कर्सर को ले जाकर इसको सिलेक्ट कर लीजिए इस प्रकार से, नहीं तो आप यही काम अपने एरो से, जो आपके एरो बटन आती हैं फोर, तो लेफ्ट एरो से आप जाएंगे फर्स्ट पे और शिफ्ट के साथ आप राइट एरो जब भी प्रेस करेंगे तो जितनी भी एरिया आपको लेनी है उस एरिया को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, आप देखिए कि आपको क्या करना है, copy करना है। तो आप copy ऑप्शन पे जाएंगे, copy ऑप्शन आपका ये आता है। ओके, तो आप इस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो आप देख रहे होंगे नीचे लिख के आ रहा है आपका copy के लिए कंट्रोल प्लस सी। तो ये हमारी शॉर्टकट की है जो आप कीबोर्ड से प्रेस कर सकते हैं। नहीं तो आप क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे तो भी आपका सेकंड नंबर पे ऑप्शन आता है आपका copy का। तो देखा आपने, आप तीन तरीके से copy कर सकते हैं। फर्स्ट ये, सेकंड आपका कंट्रोल प्लस सी और थर्ड आपका copy. तो मैंने यहाँ पर copy किया इस जगह पे जाकर। अब मुझे जहाँ भी paste करना है वहाँ पर मैं क्या करूँगा, paste ऑप्शन का यूज़ करूँगा। paste यानी कि कंट्रोल we, मतलब कि आप कंट्रोल we दबाएंगे तो paste हो जाएगा, और नहीं तो आप paste यहाँ पर आपका आ रहा है, इस पर जाकर आप paste कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो paste हो जाएगा। देखा आपने, आप paste कितनी भी बार कर सकते हैं, अनलिमिटेड। अब मैं यहाँ पर दोबारा से paste करना चाहूँगा तो मैं राइट क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर भी paste का ऑप्शन दे रखा है। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन आपके आ रहे हैं। एक आ रहा है कीप सोर्स फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग के साथ में आपका जो भी पिक्चर होगी वो कर सकते हैं, यहाँ पर भी उसी प्रकार से। और यहाँ पर अगर टेक्स्ट लेना है ओनली आपको तो टेक्स्ट के लिए यहाँ पर आपका दे रखा है। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपने टेक्स्ट लिया है तो आप नीचे प्रीव्यू में देखेंगे जो फॉन्ट का साइज था वो आपका कम हो गया है, क्योंकि मैंने ये फॉन्ट का साइज बढ़ाया है तो ये विदाउट फॉर्मेटिंग के साथ में मैं आपका आ, paste हो रहा है और यहाँ पर फॉर्मेटिंग के साथ में। तो आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर मैं कर रहा हूँ paste, तो जो मेरा फॉर्मेट हुआ है, मैंने इसको फॉन्ट को बढ़ाया है, उसके साथ में paste हो रहा है। तो ये कुछ ऑप्शन है, इनको आप जानेंगे। और यहाँ पर आप करते हैं तो विदाउट फॉर्मेटिंग के साथ सेम यहाँ पर आपका टेक्स्ट जो है एक्चुअल में वो दे रहा है। ओके, तो मैं इसको करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर भी आ गया है। आप चाहते हैं अगर किसी और फाइल से copy करना किसी भी डेटा को, तो आप उसको भी कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैं यहाँ पर एक फ़ाइल और खोलता हूँ, तो मैं रिसेंट में जाऊँगा और मैंने स्टूडेंट वाली फ़ाइल को ओपन किया है। आप देखेंगे आप यहाँ पर, यहाँ पर मान लीजिए आप कि मुझको इतना डाटा सिलेक्ट करना है और इसको copy करना है और अपनी सीट पर ले आना है, तो मैं इसको copy करूँगा। इस बार मैं राइट क्लिक करके यहाँ पर copy करता हूँ। ओके, अब मैं अपनी फर्स्ट सीट पर जाता हूँ और मुझे यहाँ पर इसको पेश करना है, तो मैं इस जगह पर आऊँगा और यहाँ पर मैं कंट्रोल वी करता हूँ इस बार। तो देखा आपने, जो भी वहाँ से आपने copy किया था सेकेंड फाइल से, वो यहाँ पर paste हो गया है। तो समझ गए होंगे आप paste क्या होता है और copy क्या होता है। अब बात करते हैं cut की। cut क्या होता है, आप देखेंगे यहाँ पर cut के लिए एक कैंची बन के आ रही है, तो समझ जाइए cut. cut का मतलब होता है आप किसी भी चीज़ को cut करते हैं तो उसको जब भी paste करेंगे तो वो एक जगह ही रहेगी, आप उसको एक जगह ही रख सकते हैं। paste आप कितनी जगह भी उसे कर सकते हैं, लेकिन उस जगह से वो चीज़ cut हो जाएगी। जैसे कि मुझे अब यहाँ से ही हटाना है तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और इसे cut करूँगा। ओके, तो मैंने यहाँ से cut किया है। cut करने के लिए आप फिर राइट क्लिक करके आप यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन cut का आ रहा है, नहीं तो आप कंट्रोल प्लस एक्स करेंगे तो भी आपका cut हो जाएगा। तो आप देखो यहाँ पर भी जाएंगे तो भी हमें बता रहा है कंट्रोल प्लस एक्स, यानी कि आप कंट्रोल प्लस एक्स से cut कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ से ही cut करूंगा तो आप देखा यहाँ से ये cut हो गया है। आप इसको कहीं भी आप paste कर सकते हैं। अब मान लीजिए मैं एक और सीट यहाँ पर ओपन करता हूँ और रिसेंट में जाकर मैंने माई फर्स्ट वर्ड फाइल इस पर जाकर मैंने इसको यहाँ पर इसको paste कर दिया। paste करने के लिए आप जानते हैं यहाँ पर आप paste कर सकते हैं। तो देखो यहाँ से paste हो गई है। अब आप देखेंगे जो आपकी फर्स्ट फाइल थी, तो मैं फर्स्ट फाइल खोल देता हूँ एक बार, वहाँ से ये हट गया है। ओके, और मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा कि copy paste और cut paste क्या होता है। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आ रहा है आपका क्लिपबोर्ड। क्लिपबोर्ड क्लिक करते ही यहाँ पर राइट लेफ्ट हैंड साइड में आपने जितने भी डेटा को copy किया होगा वो यहाँ पर शो हो रहा होगा। तो ये क्लिप बोर्ड क्या करता है, आपने जो भी copy किया है इन फ्यूचर आपको दोबारा से उसको यूज करना हो या फिर अभी जस्ट यूज करना हो तो उसका यूज कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अब मुझे इसको दोबारा से यहाँ पर paste करना है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पर ये अपने आप ही paste हो जाएगा। सेम आप इनके साथ भी यही काम कर सकते हैं। अगर आपको ये क्लियर करना है क्लिपबोर्ड तो आप चाहें तो राइट क्लिक करके यहाँ पर पूरा डाटा डिलीट कर सकते हैं, या फिर आपको पूरा ही करना है क्लिपबोर्ड के एरिया को तो आप यहाँ पर क्लियर ऑल कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लिपबोर्ड में एक डेटा आपका नहीं रहेगा।
और अगर आप क्लिपबोर्ड को क्लोज करना चाहते हैं तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है, आप क्लिपबोर्ड को भी क्लोज कर सकते हैं। तो मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। तो आज की वीडियो में आपने सीखा copy ऑप्शन के बारे में, cut ऑप्शन के बारे में और paste ऑप्शन के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे हम फॉन्ट की, यानी कि आप फॉन्ट के साथ क्या क्या कर सकते हैं ऑपरेशन, जिसमें कि आपको मैं सिखाऊंगा फॉन्ट फेस यानी कि फॉन्ट स्टाइल, फॉन्ट साइज यानी कि आप फॉन्ट को साइज को घटा बढ़ा सकते हैं, आप फॉन्ट के साथ उसे बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं और अंडरलाइन कर सकते हैं। तो इन सभी ऑप्शन के बारे में बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारी ये पुरानी वीडियो देखनी है तो यहाँ पर हमारे लिंक्स दे रखे हैं, जैसे कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल है W W dot YouTube dot com slash learn by watch. हमसे कुछ पूछना है, कुछ सवाल है आपके, तो ask dot learn by watch dot com पर आकर पूछ सकते हैं। हमारी वेबसाइट विजिट करनी है, यहाँ पर हमारे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है तो हमारी वेबसाइट है W W W dot learn by watch dot com. हमें मेल भेजना है तो Saurabh at the rate learn by watch dot com पर आकर मेल भेज सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.